कभी कभी हम कैमरे पर जो देखते हैं, वह सच्चाई से कोसो दूर होता है, रतन टाटा जी. अब हमारे बीच नहीं रहे, पर उनके सबसे प्यारे दोस्त शांतनु नाइडू के बारे में सभी एकमत हैं, कि शांतनु नाइडू की दोस्ती लोगों में एक मिसाल पेश करती है पर हैरानी तब होती है, जब कुछ बेवकूफ किस्म के लोग वाहियात बातें करके उन लोगों को बदनाम करते हैं, जिनसे उन्हें प्रेरणा लेनी चाहिए. दरासल बात यह है, कि रतन टाटा जी अपने पीछे हजारों करोड की संपत्ती छोड़ गए हैं. इसे लेकर लोग यह जानना चाहते हैं कि आखिर टाटा ग्रुप का चेर्मैन तो नोईल टाटा को बना दिया गया है, पर जो रतन टाटा जी की हजारों करोड की संपत्ती है, वो किसको मिलेगी? और इनी चर्चाओं के बीच शांतनु नाइडू की बात सामने आई, जिसे सुनकर लो उससे पहले वीडियो में हम आगे बढ़े, अगर आप भी मानते हैं कि रतन टाटा जी एक महान इंसान थे, तो कमेंट में अपनी इच्छा से उनके लिए दो शब्द जरूर लिखें, साथ ही हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों, इससे पहले कि हम उस बात को आपको बताएं, आप उसे तभी समझ पाएंगे जब एक सिरे से ये वीडियो देखेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जैसा आप सब जानते हैं कि शांतनू हमेशा से सर रतन टाटा के करीब रहे उनकी सेवा की, बात शुरू हुई, एक किताब से जो शांतनू ने लिखी है, किताब का नाम है, मैं एक लाइट हाउस पर पहुँचा, एक छोटी आत्मकथा जीवन के साथ, रतन टाटा के साथ, शांतनू नाइडू ने अपनी किताब में अपने गुरू रतन टाटा को अंतर मुखी बता अपने संस्मरण में रतन टाटा के जीवन की एक जलक पेश की है, उन्होंने एक ऐसी घटना का जिकर करते हुए बताया, कि जब उन्होंने एक सरप्राइस बिर्थडे, सेलिब्रेशन का आयोजन किया था, जिससे टाटा अजीब महसूस कर रहे थे, दरसल नाइडू रतन रतन टाटा के साथ हैदराबाद में एक हाई प्रोफाइल शादी में शामिल होने के लिए उनके सहायक के तोर पर गए थे, ये शादी रतन टाटा के जन्म दिन के एक दिन बाद थी, इस अफसर को यादगार बनाने के लिए नाइडू ने आधी रात को अपने होटल के कमर में दो कपकेक और एक मोमबती तयार रखने का प्रबंध किया। रतन टाटा को आधी रात तक जगाए रखने के उनके प्रयासों के बावजूद उन्हें रात 11 बज़ कर 45 मिनट पर अपनी इस सर्प्राइज का खुलासा करना पड़ा। दरसल रतन टाटा के जन्म दिन की पूर्व संध्या पर नाइडू और टाटा के अच्छे दोस्तों में से एक और उनके फ्लाइट क्रू का हिस्सा विनीत उनके होटल के कमरे में उनके साथ बैठ कर बातचीत कर रहे थे। रात करीब 11 बज़े नाइडू और विनीत को लगा कि रतन टाटा को नींद आ रही ह उन्होंने ने किसी ना किसी बहाने से बातचीत जारी रखी ताकि वह रतन टाटा को सर्प्राइज कर सके। हालांकि रात 11 बज़ कर 45 मिनट पर नाइडू ने हार मान ली और कबूल किया कि उन्होंने आधी रात का सर्प्राइज रखा है। नाइडू ने बताया कि जब कब केक लाए गए तो रतन टाटा काफी असहज थे। उन्होंने अपने दो दोस्तों से जन्म दिन का गीत ना कुछ करीबी दोस्तों के साथ निजी समारोहों को अधिक महत्व देते थे। बता दें कि रतन टाटा और शांतनु नाइडू के बीच आपसी सम्मान और समझ का रिष्टा था। अब यहां से वो बात शुरू होती है जहां पैसों के लिए लोग क्या-क्या घटिया हरकतें करते हैं वो आप जानेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं नाइडू की प्रतिभा से रतन टाटा काफी प्रभावित थे। तभी तो रतन टाटा ने शांतनु नाइडू को खुद फोन करके असिस्टन्ट बनने का ओफर दिया था। इसके बाद शांतनु नाइडू साल 2022 म टाटा के आफिस में जीम बन गए थे। शांतनु नाइडू का जन्म 1993 में महराष्ट्र के पुणे में हुआ था। शांतनु रतन टाटा को स्टार्ट अप्स में निवेश के लिए भी सलाह देते थे। शांतनु नाइडू की रतन टाटा से मुलाकात और फिर दोस्ती की व बनाते और फिर आवारा कुत्तों के गले में लगा देते थे। जिससे ड्राइवर को यह रिफ्लेक्टिव कालर अंधेरे में भी दिख जाता था और वह वाहन को रोक देता था। इस आइडिया ने रतन टाटा को काफी प्रभावित किया था जिसके बाद से ही रतन टाटा मालिक भी हैं। यह कंपनी सीनियर सिटीजन को कंप्रिहेंसिव सपोर्ट प्रोवाइड कर आती है। ऐसा कहा जाता है कि इस कंपनी का वैल्यू करीब पांच करोड है। वे एक फेमस भारतिये बिजनसमैन, इंजीनियर, जूनियर, असिस्टेंट, डीजीम सोशल मीडिया इ गुत्तों की मदद करती है। नायडू के नेतरित्व में मोटो पोज ने सतरह शहरों में विस्तार किया और आठ महीनों में 250 करमचारियों को काम पर रखा है। पर जब बात पैसों की आती है तो लोग यह जानना चाहते हैं कि नोयल टाटा टाटा ग्रुप चला सकते हैं। यह तो ठीक है पर रतन टाटा के लगभग 3800 करोड किसको मिलेंगे। यह जानने के लिए आपको यह समझना होगा। दरासल रतन टाटा के उत्तराधिकारी को लेकर चर्चाएं आज शुरू नहीं हुई हैं। काफी वक्त से यह चर्चाएं होती रही हैं। टाटा परिवा इसमें टाटा समूह में अलग-अलग जिम्मेदारी निभाते नजर आ सकते हैं। रतन टाटा के बाद टाटा ग्रूप कौन चलाएगा। सोशल मीडिया पर यह सवाल सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है। रतन टाटा ने अपना कोई उत्तराधिकारी नियुक्त नहीं किय है। ऐसे में उनके उत्तराधिकारी का चुनाव टाटा ट्रस्ट करेगा। टाटा ट्रस्ट टाटा ग्रूप की पैरेंट संस था है। टाटा संस में इसकी हिस्सेदारी करीब 66 फीसदी है। टाटा के साथ ट्रस्ट हैं। जिसमें से दो ट्रस्ट अहम हैं इन दोनों ट्रस रतन टाटा टाटा ग्रुप के दो मुख्य ट्रस्ट को लीड कर रहे थे। रतन टाटा ग्रुप के चेर्मैन बने और साल 2012 तक टाटा ग्रुप के चेर्मैन रहे इस दोरान टाटा ग्रुप ने जब जबरदस्त तरक्की की। रतन टाटा ने जब 1991 में टाटा ग्रूप की कमान संभाली थी तब कमपनी चार बिलियन डॉलर की थी उन्होंने जब साल 2012 में कमपनी से रिटायर्मेंट लिया तब वह कमपनी को करीब 100 अरब डॉलर के मुकाम तक पहुँचा चुके थे इस दोरान रतन टाटा ने कई बड़ी डील्स की इसमें से 2008 में जैगवार के साथ की गई डील काफी अहम थी इसके साथ ही टी बैग्स बनाने वाली कमपनी टेटली के साथ भी उनकी डील काफी बोल्ड रही जैगवार ने तो टाटा के कारों को ऐसी रफ़तार दी कि आज सड़क पर हर दूसरी गाड़ी टाटा की नजर आती है अब जानिये टाटा ने 21 साल में कौन कौन सी बड़ी डील की साल 2000 में टाटा ग्लोबल ने टी बैग्स बनाने वाली कमपनी टेटली को 440 मिलियन डॉलर में खरीदा साल 2007 में टाटा स्टील ने 13 बिलियन डॉलर में यूरोप के सबसे बड़ी स्टील कमपनी कोरस को खरीदा साल 2008 में टाटा मोटर्स ने 2.3 billion डॉलर में जैगवार लैंड रोवर का अधिग रहन किया इतना ही नहीं साल 2008 में ही टाटा केमिकल ने एक billion डॉलर में अमेरिकी कमपनी जनरल केमिकल्स को खरीदा और तो और साल 2008 में ही TCS ने 512 मिलियन डॉलर में City Group Global Service को खरीदा। आपको बता दे कि रतन टाटा के पिता नवल टाटा की दूसरी शादी सिमोन से हुई थी। उनके बेटे नोयल टाटा रतन टाटा के सोतेले भाई हैं। रतन टाटा की विरासत हासिल करने के लिए यह संबंद उन्हें एक प्रमुख दावेदार बनाता है। नोयल टाटा के तीन बच्चे हैं जिनमें माया टाटा, नेविल टाटा और लिया टाटा हैं। यह रतन टाटा के उत्तर आधिकारी हो सकते हैं। ऐसे में यह साफ है कि नोईल टाटा एक काबिल इनसान है जो टाटा ग्रुप को और रतन टाटा के एसेट्स का ध्यान रख सकते हैं। पर ऐसे में इंटरनेट पर कुछ यूजर्स किसी को नहीं छोड़ते और यह सब होता है। कुछ लाइक्स, कुछ फॉलोवर्स और धेर सारे पैसे बनाने के लिए इन लोगों को पता होता है कि कुछ नेगेटिव लिखने पर उन्हें ज्यादा तवज्जो दी जाएगी। जैसे एक ने लिखा कि शांतनु नाइडू का भांडा फूड गया, वो सिर्फ टाटा में अच्छी नौकरी करते हैं और कुछ नहीं और सर रतन टाटा के पैसों पर उनका कोई अधिकार नहीं है। अब ऐसे में इन बेवकूफ लोगों को यह समझाना कि हर कमपनी के अपने कुछ नियम और कायदे होते हैं। पुनीत सुपरस्टार ने शांतन नाइडू पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने शांतनू का एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेर किया जिसमें शांतनू रतन टाटा के निधन के दिन अपने बाल सेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो के आधार पर पुनीत सुपस्टार ने शांतन की जाँच की मांग की है और सोशल मीडिया पर टहलका मचा दिया है। पुनीत सुपस्टार जो अपने विचित्र वीडियो और कॉमेडी कंटेंट के लिए सोशल मीडिया पर खास मशूर है। इस बार उन्होंने एक अलग ही मुद्दा उठाया है। उन्होंने एक वीडियो पोस्ट किया जिसमें शांतनु नाइडू को रतन टाटा के अंतिम समय में उनके पास मौजूद होते हुए देखा जा सकता है। लेकिन वीडियो में शांतनु नाइडू को अपने बाल सेट करते हुए देख पुनीत ने सवाल उठाये हैं। पुनीत ने वीडियो में कहा, वहां रतन टाटा जी की बौडि रखी हुई है और शांतनु नाइडू नाम का लड़का अपने बाल बना रहा है। इसको अपने बाल घुमाने की पड़ी हुई है, इसको अपनी स्टाइल दिखाने की पड़ी हुई है, वहाँ लोग रो रहे हैं, लेकिन इसे अपने बालों की पड़ी है, लोग इसे रतन टाटा का बहुत करीबी बता रहे हैं, इसकी जांच होनी चाहिए। यह कौन है? पु पूरा खयाल रखते थे जब रतन टाटा के अंतिम समय में उनकी देख भाल करने वाला उनकी कोई अपनी संतान नहीं थी, तो उस समय शांतनु नाइडू एक बेटे की तरह रतन टाटा जी का पूरा खयाल रखते थे, शांतनु नाइडू उनके खाने से लेकर उनकी हर एक छोटी बड़ी चीज का पूरा ध्यान रखते थे, आपको बता दे की रतन टाटा के जाने के बाद शांतनु नाइडू बेह पुलिस और अपने लोगों के लाख चुप कराने के बाद भी शांतनू की आखों से आंसू बहते रहे। एक दोस्त एक पिता को खोने का दर्द क्या होता है। ये भला शांतनू से बहतर और कौन जान सकता था। शांतनू नाइडू का प्यार देखकर लोग शांतनू नाइडू के मुरीद हो गए। लोगों का कहना है कि रतन टाटा जैसे महान इंसान की सेवा करके शांतनु नाइडू का जीवन धन्य हो गया, जिस हिसाब से सर रतन टाटा का उत्तराधिकारी चुना गया और यह देश हमेशा सर रतन टाटा को याद रखेगा। साथ ही शांतनुने सर रतन टाटा को जो प्यार और सम्मान दिया हमारी टीम उन्हें सलाम करती है और उनके इस सेवा भाव से प्रेड़ना लेती है दोस्तों रतन टाटा और टाटा परिवार ने भारत के लिए जो किया है उस पर आप क्या कहना चाहोगे अपनी कीमती राय अपने विचार कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं साथ ही हमारी मेहनत के लिए चैनल को भी जरूर से सबस्क्राइब कर लें